Hello students, I am Mayank and welcome to our channel Agricultureuniverse. आज का टॉपिक है हमारा student factor affecting types of farming. Okay, यहाँ पर देखेंगे हम वो कौन-कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो अफेक्ट कर रहे हैं हमारे टाइप्स ऑफ farming को। डिटेल्ड वीडियो रहेगा, लास्ट तक वीडियो को जरूर देखिएगा, 110 आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो चलिए इसी के साथ शुरू करते हैं। Factor affectingtypesoffarming. Okay student, यहाँ पे देखेंगे हम वो कौन-कौन से फैक्टर हैं जो कि अफेक्ट करते हैं टाइप्स ऑफ farming में। ओके, यानी कि जो हम कृषि कर रहे हैं उसमें कौन-कौन से फैक्टर ऐसे हैं जो कि अफेक्ट करेंगे। Several factor can influence the types of farming practiced in a particular areas. Okay, यहाँ पे बताया जा रहा है कि पर्टिकुलर एरिया में जो हम लोग farming करते हैं, अलग-अलग टाइप्स की जो farming हम लोग पिछली वीडियो में पढ़ चुके हैं, उनमें कौन-कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो कि उनको इन्फ्लुएंस करते हैं। ओके, तो उसमें फर्स्ट है हमारा student climate. Okay, different crop and livestock thrive in specific climates, leading to the adoption of farming practices suitable for those condition. Okay, सबसे बड़ी बात है कि क्लाइमेट, अलग-अलग एरिया में हम अलग-अलग प्रकार की कृषि करते हैं। ओके, टाइप्स ऑफ जो हमारे farming है, वहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल क्या रहना चाहिए, हमारा क्लाइमेट। क्लाइमेट जो है वो इन्फ्लुएंस करेगा, वो एक ऐसा फैक्टर है जो कि अफेक्ट करेगा, यानी कि इन्फ्लुएंस करेगा। अगर वहाँ का जलवायु सही है तो अच्छी क्रॉप्स होगी, अगर ख़राब है तो उस तरीके का प्रोडक्शन नहीं होगा। तो सबसे बड़ा मैटर क्या करेगा हमारा climate. Okay, different crop and livestock, जो अलग-अलग क्रॉप्स होते हैं, फसलें होते हैं, अलग-अलग जो पशुपालन होते हैं, थ्राइव्स इन स्पेसिफिक क्लाइमेट, यानी कि स्पेसिफिक किसी क्लाइमेट के बेसिस पे होता है, leading to the adoption of farming practices, यानी कि उस पर्टिकुलर स्पेसिफिक प्लेस पे आप एडॉप्ट कर पा रहे हैं वो farming प्रैक्टिसेस की नहीं, सूटेबल फॉर दोज कंडीशन, यानी कि उस कंडीशन में आप वहाँ पे अडॉप्ट करके पर्टिकुलर उस टाइप ऑफ, uh, farming को आप अप्लाई कर पा रहे हैं कि नहीं, ये हमारा किस पे मैटर करता है, क्लाइमेटिक फैक्टर पे। देखिए थोड़ा सा ब्रॉड हो गया, एक तरीके से कह सकते हैं, थोड़ा सा कंफ्यूजन हुआ होगा, इजी लैंग्वेज में समझा जाते हैं। क्लाइमेट यानी कि जलवायु, अगर कहीं पर आप कृषि करते हैं, कहीं पर खेती करते हैं, तो आपको फर्स्ट ऑफ ऑल देखना है कि हमारा जो वहाँ का वातावरण, जो जलवायु वो कैसा है। हम्म, ऐसा नहीं है कि नहीं कोई भी आप क्रॉप बाहर से लाए और लगा दिए, मैटर ये करता है कि उस क्रॉप का कंडीशन उसके अनुकूलित है कि नहीं है। अब जैसे बाहर से आप कोई भी, आ, लाते हैं, जानवर लाते हैं, ठीक है, कोई भी पशुपालन में कोई भी, जैसे आप बकरी हो गया, मुर्गी हो गया, या तो गाय कुछ भी लाए। अब कहीं आप ला दिए, कहीं बाहर के नस्ल को ला दिए, ब्रीड को ला दिए, यहाँ पर सर्वाइव करा रहे हैं, तो ये आपको ध्यान में रखना चाहिए कि नहीं जो हमारी जो गाय है, हमारी जो बकरी है, वो यहाँ पे सस्टेन कर पाएगी कि नहीं पर्टिकुलर उस क्लाइमेट में, ठीक है। तो अगर नहीं कर पाएगी तो एक तरीके से उसको अफेक्ट करेगा। यही है हमारा factor affecting types of farming. जो हमारे farming में, जो हमारी कृषि में, जो हमारे लाइव स्टॉक यानी कि पशुपालन में जो चीज़ें फैक्टर अफेक्ट करती हैं वही है आपकी। तो उसमें कौन सा फर्स्ट है हमारा क्लाइमेट, दैट्स क्लियर। चलिए देखते हैं सेकेंड पॉइंट। सेकेंड है हमारा student topography. Okay, topography and soil type. देखिए टोपोग्राफी यानी कि एक तरीके से कह सकते हैं लैंडस्केप, जो कि किसी भी जमीन का जो डिजाइन है। Okay, the type of soil and the landscape of an area determine which crop can be grown successfully and what farming method are appropriate. Okay, यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो टोपोग्राफी है एंड सॉइल टाइप, वहाँ का किस प्रकार का सॉइल है, द टाइप ऑफ सॉइल यानी कि जो मृदा की प्रकार है और जो लैंडस्केप है किसी भी एरिया की, वह डिटरमाइन करेगी कि आप वहाँ पर कौन सी फसल लगा सकते हैं। Which crop can be grown successfully यानी कि आप सक्सेसफुली कौन सा क्रॉप वहाँ पे लगा सकते हैं किस सॉइल टाइप में, क्योंकि हर, अ, सभी मिट्टी अलग-अलग प्रकार की होती हैं। यहाँ की मिट्टी कुछ अलग होगी, बाहर की मिट्टी कुछ अलग होगी, तो अब मिट्टी पे डिपेंड होता है, सॉइल टाइप पे डिपेंड होता है कि किस मिट्टी पर आप कौन सा क्रॉप्स लगा पाएंगे सक्सेसफुली। ओके, ऐसा नहीं कि नहीं लगा पाएंगे, बाहर की आएंगी फसल वो आप लगा लेंगे, लेकिन उतना आपको प्रोडक्शन नहीं देगा, उतना आपको पैदावार नहीं देगा जितना कि आप इस स्वतः मिट्टी पर यहाँ की फसल लगाएंगे। Okay, and what farming method are appropriate, और आप कौन सा farming मेथड यहाँ पे अप्लाई करेंगे ये भी मैटर करता है, ठीक है। तो सेकेंड हमारा कौन सा फैक्टर रहा, topography and soil types, that's clear. चलिए देखते हैं थर्ड पॉइंट। थर्ड है हमारा स्टूडेंट इसमें water availability. Okay, area with abundant water resource may focus on irrigated agriculture, while water scarce region may practice dry land farming और rely on water conservation technique. Okay, यहाँ पर बताया जा रहा है कि वाटर की अवेलेबिलिटी यानी कि पानी की अवेलेबिलिटी कितनी है, ये डिपेंड करता है आपके एरिया पे, वहाँ पे कैसे रिसोर्सेज हैं। वाइल वाटर सेकेंड रीजन में प्रैक्टिस ड्राई लैंड farming, जैसे कि शुष्क भूमि कृषि, वहाँ पर आप, आ, कैसे मतलब कि वाटर इरिगेशन देते हैं, और rely on water conservation technique, और किस तरीके से आप पानी को संरक्षित करते हुए इरिगेशन परफॉर्म करते हैं। तो ये डिपेंड करता है आपके वाटर की अवेलेबिलिटी पे। देखिए इजी लैंग्वेज में समझाएं, तो आप समझिए जैसे कि पानी यहाँ पर कितना है, ये मैटर करेगा कौन से क्रॉप है आपकी, ठीक है, उतना आपके पास पानी अवेलेबल है कि नहीं है। कुछ फसल ऐसी होती हैं कि कम पानी में होती हैं, हो जाती हैं कंप्लीट, उनका पूरा जो होल लाइफ साइकिल होता है। कुछ ऐसी फसल होती हैं जो जिनको ज़्यादा पानी लगता है, ओके, दो से तीन बार पानी का प्रयोग करना पड़ता है। तो ये डिपेंड करता है आपके वाटर अवेलेबिलिटी पे, यानी कि पानी की आपके पास कितना, आ, आपके पास पानी की जो आ, एक तरीके से कह सकते हैं कितना आपके पास पानी अवेलेबल है, ओके। तो ये डिपेंड करेगा आपके वाटर रिसोर्सेज पे और आपके इरिगेशन सिस्टम पे। That's clear, third point. चलो देखते हैं student next fourth point. Next fourth point हमारा स्टूडेंट मार्केट डिमांड, ओके। यहाँ पर देखिए सबसे बड़ी बात कही जा रही है मार्केट डिमांड। ये किसमें पढ़ रहे हैं, ये हम लोग कब पढ़ रहे हैं, आपके farming system में कौन कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं, okay. Farmers often choose crop and livestock based on market demand, economic viability and profitability, okay. Market demand, जो फार्मर है, जो हमारे किसान है, यह चूज करेंगे फसल को और पशुपालन को, यानी कि यहाँ के जो किसान कह सकते हैं आप जैसे, तो यहाँ के किसान देखेंगे कि भाई हमारे इधर जो नवीन मंडी है रॉबर्ट्सगंज में, तो मतलब वहाँ का क्या डिमांड है, फसल का क्या है, पशुपालन का यहाँ पे क्या डिमांड है, क्या मार्केट डायनेमिक्स उतार चढ़ाव क्या है, तो उस हिसाब से वो क्या करेंगे, क्रॉप प्रोडक्शन करेंगे और आ, आपके लाइव स्टॉक प्रोडक्शन करेंगे, okay, based on the market. यह डिपेंड करेगा आपके मार्केट की डिमांड पे कि वहाँ की मार्केट, यहाँ की मंडी है तो यहाँ की मंडी में ज़्यादातर फल बिकते हैं, तो ऐसा करते हैं कि नहीं हम लोग फल का प्रोडक्शन करते हैं, ठीक है, तो फ्रूट्स का प्रोडक्शन करते हैं। ये आपका मैटर करता है किस पे, मार्केट डिमांड पे। यही है आपका मार्केट डिमांड। ये बेस्ड करेगा आपका मार्केट पे कि उस मार्केट का पर्टिकुलर क्या डिमांड है, तो वहां पर आप उस तरीके की चीज़ का सप्लाई कराएंगे। That's clear, ताकि आपको इकोनॉमिक वेबिलिटी यानी कि आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी हो एंड प्रॉफिटेबिलिटी, आपको लाभ मिले। भाई अगर आप जैसे मार्केट डिमांड एक, एक तरीके से समझिए कि हमारे यहाँ का जो मार्केट है इसमें सब्जी वगैरह बहुत ज़्यादा बिकती हैं, आज का भी सीजन चल रहा है आलू का, टमाटर का, तो आप क्या करेंगे उस तरीके का वहाँ पे सेल कराएंगे तो आपको उस तरीके से प्रॉफिट मिलेगा। लेकिन यही अगर ऑफ सीजन आप बेचेंगे तो आपको आ, उतना प्रॉफिट भी नहीं मिलेगा, आपका लॉस भी जाएगा बहुत ज़्यादा। तो वहाँ पर क्या होता है कि एक तरीके से आप पहले चेक कर लेंगे नहीं मार्केट डिमांड क्या है, मार्केट जो हमारा है उसको क्या चीज़ चाहिए, यहाँ का जो लोकल मार्केट है, तो उस तरीके का आप वहाँ पे प्रोडक्शन करेंगे और सप्लाई कराएंगे, जिससे आपको प्रॉफिट हो और आपकी इकोनॉमिक कंडीशन अच्छी हो जाए। That's clear, fourth point. चलिए स्टूडेंट देखते हैं नेक्स्ट फिफ्थ पॉइंट। नेक्स्ट हमारा फिफ्थ है student technology and infrastructure, okay. यहाँ पर बात किया जा रहा है टेक्नोलॉजी का एंड इंफ्रास्ट्रक्चर का। Access to modern farming technology, machinery, transportation and storage facility can influence the type and Scale of farming operations. Okay, easy language में समझाएं कि आज के टाइम जो मॉडर्न फॉर्म, मॉडर्न farming हो रही है, इसमें टेक्नोलॉजी का बहुत बड़ा रोल है। अब ये तो समझ रहे होंगे कि नहीं, हर चीज़ टेक्नोलॉजी पे, ट्रैक्टर्स नए नए टेक्निक्स के आ गए हैं, आपके पास स्टोरेज फैसिलिटी होनी चाहिए, ट्रांसपोर्टेशन होना चाहिए, ईजी वे में हो जाए, ज़्यादातर आपके उसमें लेबर ना लगे। तो, तो ये क्या हो गया, आपको डिपेंड करता है टेक्नोलॉजी एंड इंफ्रास्ट्रक्चर पे। ओके, मॉडर्न farming टेक्नोलॉजी जैसे कि मशीनरी हो गया, ट्रांसपोर्टेशन हो गया एंड आपका स्टोरेज हो गया, ठीक है। मशीनरी यानी कि जो ट्रैक्टर्स वगैरह हो गए, इसमें तकनीक में आ गया। ट्रांसपोर्टेशन हो गया कि नहीं, अगर आप प्रोडक्शन कर लिए भाई, अनाज हमारा आ गया, अब ट्रांसपोर्ट कराएंगे from one place to another place, तो भी हमारा सिस्टम क्या होना चाहिए, बेटर रहना चाहिए। एंड स्टोरेज फैसिलिटीज़ भी रहनी चाहिए हमारे पास, क्योंकि देखिए होता क्या है आज के टाइम पे ऐसा नहीं कि नहीं आप, तुरंत भाई, तुरंत मतलब कि क्या हुआ कि खेतों से अपना अनाज कटवाए उसके बाद तुरंत बेच दिए। ज़्यादातर केसों में ऐसा होता है, लेकिन जो लार्ज अमाउंट में होते हैं या जो लोग ऐसा होते हैं कि ज़्यादा प्रॉफिट होते हैं कि नहीं भाई थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, मार्केट से अगर उतार चढ़ाव होता है, कुछ अच्छा अगर प्राइस ऐसा मिलता है तो उस टाइम हम क्या करेंगे, सेल कर देंगे। ज़्यादातर जो बड़ी बड़ी कंपनियां होती हैं वह यही करती हैं कि छोटे जो आपके वर्कर होते हैं, जो छोटे फार्म होते हैं, उनसे लेके उनके पास स्टोरेज फैसिलिटीज़ होती हैं, स्टोर अपने यहाँ कर लेंगे, उसके बाद जैसे ही मार्केट थोड़ा सा उनका ग्राफ बढ़ेगा तो वहाँ पर सेल कर देंगे और अच्छा खासा मुनाफा प्रॉफिट गेन कर लेंगे। तो ये डिपेंड किस पे करता है, ये डिपेंड करता है उनके टेक्नोलॉजी पे, उनके उनके इंफ्रास्ट्रक्चर पे और उनके स्टोरेज फैसिलिटी पे, ठीक है। तो ये सब चीज़ें बहुत मैटर करता है हमारे farming system में। ओके, तो ये एक ऐसा फैक्टर है जो कि इन्फ्लुएंस करता है। अगर अच्छा आपके पास है ये सब टेक्नोलॉजी तो आप अच्छा प्रॉफिट गेन कर सकते हैं, अदरवाइज अगर आपके पास ऐसा फैसिलिटीज़ नहीं है तो भाई आप नॉर्मल जो लोग फार्मर हैं जितना अर्न कर पाते हैं उतना आप भी कर पाओगे, ठीक है। ये सब होता है आपका बड़े लेवल पे, लार्ज स्केल ऑफ farming पे। Facilities can influence the type and scale of farming operation, और यही एक तरीके से इन्फ्लुएंस करता है स्केल ऑफ farming ऑपरेशन। जितने भी ऑपरेशंस होते हैं, जितने farming ऑपरेशन होते हैं कृषि से रिलेटेड, तो इसमें ये इन्फ्लुएंस करता है आपका technology and infrastructure. That's clear student. चलिए देखते हैं नेक्स्ट सिक्स्थ पॉइंट। अगला हमारा six student government policies. Okay, यहाँ पर यह भी बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमारी जो सरकार है अलग-अलग पॉलिसी लाती है, अलग-अलग सब्सिडी लाती है, अलग-अलग उनके रूल्स होते हैं, तो उसके हिसाब से भी हमको चलना पड़ता है। ओके, ये भी एक तरीके का फैक्टर जो कि इन्फ्लुएंस करता है हमारे farming system को। Agricultural policies, subsidies, land tenure system and regulation can impact the type of farming practised in a region. Okay, जो एग्रीकल्चरल पॉलिसीज हैं, सब्सिडीज हैं, लैंड टेन्योर हो गया सिस्टम एंड रेगुलेशन जो है, जो रेगुलेशन रूल एंड रेगुलेशन है जो यह ज़्यादातर इम्पैक्ट डालते हैं, प्रभाव डालते हैं आपके types of farming practised in a region. Particular किस रीजन पे आप प्रैक्टिस कर रहे हैं, farming कर रहे हैं, और वहाँ की गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ क्या है, सब्सिडी आपको क्या है, और जो जो सिस्टम प्रोवाइड कर रही है आपको गवर्नमेंट, उस कंडीशन वे में आपको farming करना होगा। ओके, तो ये हो गया आपका गवर्नमेंट पॉलिसीज, दैट्स क्लियर। चलिए देखते हैं next seventh topic. Next seventh है हमारा student cultural and social factors. Okay, यहाँ पर बात करेंगे हम कल्चरल एंड सोशल फैक्टर के बारे में। So traditional farming practices, cultural preference and social norms can also play a role in determining the type of crop grown and livestock raised in area. देखिए यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो कल्चरल एंड सोशल फैक्टर हैं ये कैसे इन्फ्लुएंस करती हैं, कैसे अफेक्ट करती हैं हमारे farming system में। ट्रेडिशनल farming प्रैक्टिसेस यानी कि जो प्राचीन काल में farming प्रैक्टिसेस कराई जाती थी, यानी कि कृषि होता था उस तरीके से। कल्चरल प्रेफरेंस, ज़्यादातर हम कल्चरल यानी कि जो हमारा सांस्कृतिक एक तरीके से कह सकते हैं जो कृषि है उसको कैसे अप्लाई किया जा रहा है। And social norms can also play role in determining the type of crop grown and livestock raised in area. देखिए पर्टिकुलर किसी भी एरिया में हमें कौन सा टाइप की farming करनी है, कैसे पशुपालन करना है, यह चीज़ हम जानकारी ले सकते हैं अपने कल्चरल ट्रेडिशन से। ओके, यानी कि पहले के टाइम पे कैसे होता था इस एरिया में, कौन से क्रॉप को ग्रो कराया जाता था, कैसे आपका लाइव स्टॉक मैनेजमेंट होता था, लाइव स्टॉक मतलब कैसे प्रोडक्शन होता था, तो ये सब जानकारी हम लेते हैं। तो यही मैटर करता है आपका cultural and social factor. तो कल्चरल इसलिए जोड़ा गया है आपके ताकि आपका प्राचीन जो चीज़ें हैं उसको आप जानकारी लेके यहाँ पे अप्लाई कर सकें। सोशल फैक्टर की बात ये कर रहा है कि उसका क्या प्रभाव पड़ेगा पर्टिकुलर उस समाज पे। दैट्स क्लियर सेवेंथ पॉइंट। चलिए देखते हैं last eighth point, environmental consideration. Okay, यहाँ पर बात करते हैं हम इन्वायरमेंटल कंसिडरेशन के बारे में। Increasing awareness of sustainable farming practices and environmental conservation can influence farming method such as organic farming, agroforestry and conservation tillage. देखिए बहुत बड़ी बात कह रहा है कि इंक्रीजिंग अवेयरनेस, हमारे अंदर जागरूकता आनी चाहिए ऑफ सस्टेनेबल farming प्रैक्टिसेस, किसकी, स्थायी कृषि प्रणाली की। ओके, एंड इन्वायरमेंटल कंजर्वेशन यानी कि जो हमारा वातावरण संरक्षण है इसके प्रति हमारे अंदर जागरूकता आनी चाहिए। कैन इन्फ्लुएंस farming मेथड, जो कि इन्फ्लुएंस करेगा हमारे farming मेथड्स को, सच एज ऑर्गेनिक farming, जैसे कि हमारा जैविक कृषि हो गया। जैविक कृषि में क्या होता है जिसमें हम लोग फर्टिलाइजर, पेस्टिसाइड ये सब, ये सब क्या करते हैं, अवॉइड करते हैं, ये सब हम लोग इस्तेमाल नहीं करते हैं इसमें, जिससे कि हमारी जो मृदा होती है, हमारी मिट्टी होती है, उसकी फर्टिलिटी मेंटेन होती है। भाई हमारे सॉइल की अगर फर्टिलिटी मेंटेन होगी तभी तो हम नेक्स्ट क्रॉप इसमें कर पाएंगे after generation to generation. Okay, यानी कि अगर हम फर्टिलिटी लॉस कर दिए तो भाई हो गया, फिर जितना आपको प्रोडक्शन मिलेगा, मिल रहा है इस टाइम, उतना आपको बाद में आने वाले समय में नहीं मिलेगा। फिर वहाँ पर आपको और ज़्यादा इनपुट डालना पड़ेगा, जिससे आपकी खेती भी खराब होगी और लागत भी ज़्यादा लगाना पड़ेगा। तो ये सब चीज़ों को हम लोग दूर करते हैं। हम लोग बेसिकली करेंगे ऑर्गेनिक farming, जैविक कृषि, जिसमें कि साफ़ सुथरा हमको खाने को भी मिलेगा, शुद्ध चीज़ें, और उसमें हम लोग हमारी जो फर्टिलिटी होगी सॉइल की वो भी मेंटेन रहती है। तो यहाँ पर यही बात कर रहा है इन्वायरमेंटल कंसिडरेशन। ओके, यहाँ पे हम लोग जागरूक होंगे जिससे हमारा सस्टेनेबल farming करें, सस्टेनेबल farming प्रैक्टिसेस करें और अपने वातावरण को सुरक्षा दें, संरक्षण करें इसका। Okay, such as organic farming, agro forestry हो गया, यानी कि पेड़ पौधा लगाएं हम लोग, बड़े बड़े जो जंगलों में एग्रो फॉरेस्ट्री होता है वहाँ पर किए, वो वहाँ पर पेड़ लगाए जाते हैं, जिससे कि बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी भी हमारा अच्छा होता है, इकोलॉजिकल बैलेंस भी बना होता है और जो हमारी सॉइल की फर्टिलिटी होती है वो भी मेंटेन रहती है। एंड कंजर्वेशन टिलेज, देखिए कंजर्वेशन टिलेज हम लोग एग्रोनॉमी में पढ़े हैं, यानी कि हमारा जो जुताई करते हैं तो उसको भी हम लोग अच्छे से संरक्षण करेंगे, जिससे हमारा जो है सॉइल में पर्टिकुलर न्यूट्रिएंट्स बने रहें। That's clear, environmental consideration. So student all topics हमारे यहाँ पर क्लियर होता है। होप आपको वीडियो पसंद आया होगा और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।